Hello students, good evening to all of you. So यहाँ मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ एक प्रॉब्लम जो कि JEE 2024 में पूछी गई फ्रॉम द करंट इलेक्ट्रिसिटी. तो R1 और R2, R3, R4 सबका वैल्यू दिया है, battery आइडियल है और EMF उसका 12 वोल्ट है, कोई अपना लॉस वगैरह नहीं है, इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है। So equivalent resistance of the circuit निकालना है और करंट निकालना है कितना सर्किट में battery ने सप्लाई किया है। तो वोल्टेज अपने को दे के रखा है स्टूडेंट्स, हम सिंपली पहले रेजिस्टेंस निकालेंगे और करंट निकाल लेंगे। अगर आप ध्यान से देखते हो जो R2, R4 और R3 है वो आपस में पैरेलल में कनेक्टेड है। ओके, देखिए ये सभी अगर मैं देखता हूँ, इस पॉइंट का नाम मैं वन रखता हूँ, इसका टू रखता हूँ, इसका थ्री रखता हूँ, फोर रखता हूँ, तो देखिए ये थ्री और फोर जो है वो आइडेंटिकल है। तो मतलब सारे के सारे रजिस्टर जो है वो थ्री और फोर मतलब दोनों ही की बात है, थ्री से जुड़े हैं और सभी का जो एक एंड है वो वन से जुड़ा है। तो all are in parallel there. Okay, so R two, R four, R three are in parallel. तो जिनकी वैल्यू है like it is R two की आठ है और अपना आर थ्री की जो है वो चार है और इसकी भी आठ है। तो एल सी एम आ जाएगा आठ, सो एक दो प्लस एक तो बन जाएगा चार बाय आठ यानी कि वन बाय दो, और पूरा जो पैरेलल में तीनों को सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा दो। और ये पूरा जो कॉम्बिनेशन है ऑब्वियसली आर वन के साथ सीरीज में है, तो यहाँ पर हमारे पास जो आर इक्विवेलेंट आएगा क्वेश्चन में वो आ जाएगा दो प्लस आर वन की वैल्यू दे के रखिए स्टूडेंट्स दस, सो दो प्लस दस। ओके, सो ये अपने आर वन की वैल्यू थी दस, तो पूरा कॉम्बिनेशन और आर वन सीरीज में है। तो equivalent resistance of the circuit is twelve. Okay, बारह जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ रही है और हमसे साथ में करंट पूछा है, so we simply write I is equal to V by R equivalent. So voltage जो है वो बारह दे के रखी है और आर इक्विवेलेंट जो है वो भी बारह ही है। सो करंट का वैल्यू आ जाएगा अपने पास वन एम्पियर और जो अपना रेजिस्टेंस है उसका आंसर आ रहा है बारह। Thank you.